अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है, इस्तकबाल है आपका abrin academy में। आज हम Bridge Course का नौवीं जमात का बीसवें दिन का निसाब पढ़ने वाले हैं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है कसीर रुकनी। किसी भी एक मुतगय्यरी अलजबरी इबारतों के हर रुकन के मुतगय्यर की क़ुव्वतनुमा मुकम्मल अदद हो तो वो इबारत कसीर रुकनी होती है। एक मुतगय्यरी अलजबरी इबारत यानी जिसमें एक मुतगय्यर का इस्तेमाल होता है, ए से लेकर जेड तक कोई भी लेटर का इस्तेमाल हो सकता है। तो ऐसा कोई भी एक लेटर इस्तेमाल होगा तो उस मसावात को एक मुतगय्यरी मसावात कहते हैं। और उस मसावात में अगर मुतगय्यर की क़ुव्वतनुमा मुकम्मल अदद हो, एक से लेकर आगे कोई भी अदद सिफ़र से ले सिफ़र एक दो तीन ऐसे कुछ अदद हो तो उस इबारत को कसीर रुकनी कहते हैं। मिसाल के तौर पर x की दूसरी जमा दो एक्स जमा तीन, ये कसीर रुकनी की मिसाल है। इसी तरह तीन वाई की तीसरी जमा दो वाई की दूसरी जमा वाई जमा पाँच, ये दूसरी मिसाल है। अब पहली मिसाल में x की दूसरी जमा दो एक्स जमा तीन, इस मिसाल में तीन का जो दर्जा है वो सिफ़र है, x का दर्जा एक है और x की दूसरी का जो दर्जा है वो दो है। बिल्कुल इसी तरह दूसरी मसावात में पाँच का दर्जा सिफ़र है, y का दर्जा एक है, दो वाई का दर्जा दो है और तीन वाई का दर्जा तीन है। इसका मतलब उनके दर्जे सिफ़र एक दो तीन इस तरह से है। अगला पॉइंट है कसीर रुकनी का दर्जा। दी हुई कसीर रुकनी में मुतगय्यर की सबसे बड़ी कुव्वत उस कसीर रुकनी का दर्जा कहलाता है। जो कुव्वत रहेगी मुतगय्यर की सबसे बड़ी, वो उसका दर्जा रहेगा। मिसाल के तौर पर तीन एक्स की दूसरी जमा चार एक्स, तो यहाँ पर सबसे बड़ी कुव्वत जो है वो दो है, इसलिए कसीर रुकनी का दर्जा दो है। इसी तरह दूसरी मिसाल है सात एक्स की तीसरी जमा पाँच एक्स जमा चार एक्स की दूसरी जमा दो। अब यहाँ पर सबसे बड़ा कुव्वतनुमा क्या है? तीन है, इसलिए इस कसीर रुकनी का दर्जा तीन है। फिर अगला पॉइंट है कसीर रुकनियों पर आमाल, कसीर रुकनियों की जमा खड़ी तरतीब। पहली मिसाल है चार एक्स की दूसरी जमा दो एक्स तफरीक छः जमा पाँच एक्स की दूसरी तफरीक तीन एक्स जमा चार। तो पाँच एक्स की दूसरी में चार एक्स की दूसरी मिलाएंगे तो क्या हो जाएगा, वो नौ एक्स की दूसरी हो जाएगा। इसी तरह जमा दो एक्स तफरीक तीन एक्स, तीन में से दो गया तो क्या बचेगा, एक बचेगा, एक एक्स। तफरीक तफरीक तीन है, बड़ी अदद तीन है, उसको तफरीक की अलामत है, इसलिए एक्स को भी तफरीक की अलामत आएगी। इसी तरह तफरीक छः जमा चार है तो छः में से चार जाएगा तो दो बचेगा, छः बड़ी अदद है, उसको मनफी की अलामत है, इसलिए दो को भी मनफी की अलामत आएगी। इस तरह हमारा जवाब हुआ नौ एक्स की दूसरी तफरीक एक्स तफरीक दो। अगला पॉइंट है कसीर रुकनियों की तफरीक, खड़ी तरतीब। फिर वही मिसाल है चार एक्स की दूसरी जमा दो एक्स तफरीक छः तफरीक तफरीक पाँच एक्स की दूसरी जमा तीन एक्स तफरीक चार। अब यहाँ पर तफरीक करते हुए ये बात ध्यान में रखना है कि जो नीचे लिखी हुई मसावत रहेगी तफरीक करते वक्त तो उसकी अलामतें हमको बदल देना है। जैसे यहाँ पर तफरीक पाँच एक्स की दूसरी है तो वो जमा पाँच एक्स की दूसरी हो जाएगा। तो इस तरह चार जमा पाँच कितना हो जाएगा, नौ एक्स की दूसरी हो जाएगा। फिर उसके बाद अगली अदद है जमा तीन एक्स, तो जमा के उल्टी जो अलामत है वो हो जाएगी तफरीक, यानी जमा दो एक्स तफरीक तीन एक्स। तो तीन में से दो गया तो कितना बचेगा, एक बचेगा। तीन बड़ी अदद है, उसको तफरीक की अलामत है, इसलिए एक्स को भी तफरीक की अलामत आएगी। फिर उसी तरह यहाँ पर मनफी चार है, तफरीक चार है तो उसको हम क्या करेंगे, अलामत बदल देंगे तो वो क्या हो जाएंगी, जमा चार हो जाएंगी। तो मनफी छः जमा चार, तो छः में से चार गया तो दो बचेगा, छः बड़ी अदद है, उसको मनफी की अलामत है, इसलिए दो को भी मनफी की अलामत आ जाएगी। इस तरह से हमारा जवाब आ गया नौ एक्स की दूसरी तफरीक एक्स तफरीक दो। फिर आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट है कसीर रुकनियों की ज़रब। पहली मिसाल है एक्स जमा एक ज़रब चार एक्स की दूसरी जमा दो एक्स तफरीक छः। अब यहाँ पर क्या करना है, पहले वाले कौस के हर अरकान से दूसरे वाले कौस के हर अरकान को, रुकन को जो है तो हमको क्या करना है, ज़रब करना है। तो पहले वाले कौस का पहला रुकन है एक्स, उससे हम दूसरे वाले कौस के हर रुकन को ज़रब करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स ज़रब कौस में चार एक्स की दूसरी जमा दो एक्स तफरीक छः कौस पूरा। फिर उसके बाद दूसरा रुकन है जमा एक, तो जमा की अलामत लिख देंगे, फिर एक लिख देंगे और उससे जो है तो हमको दूसरे कौस के हर रुकन को ज़रब देना है, इसलिए क्या हो जाएगा, एक ज़रब कौस में चार एक्स की दूसरी जमा दो एक्स तफरीक छः। अब हम ज़रब करेंगे, एक्स से अगर चार एक्स की दूसरी को ज़रब करेंगे तो वो बन जाएगा चार एक्स की तीसरी जमा एक्स से दो एक्स को ज़रब करेंगे तो वो हो जाएगा दो एक्स की दूसरी तफरीक छः से एक्स को ज़रब करेंगे तो वो हो जाएगा छः एक्स। इस तरह पहले रुकन से जो है तो कौस को ज़रब हो गया। फिर उसके बाद दूसरे रुकन से कौस को ज़रब करेंगे, जमा एक ज़रब चार एक्स की दूसरी आ जाएगा चार एक्स की दूसरी जमा एक ज़रब दो एक्स दो एक्स तफरीक एक ज़रब छः छः। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, जिन अरकान का दर्जा एक जैसा है उनकी जमा या तफरीक करेंगे। तो सबसे बड़ा दर्जा क्या है यहाँ पर, चार एक्स की तीसरी है, उसके अलावा कोई है क्या एक्स की तीसरी वाला दर्जा? नहीं है, तो चार एक्स की तीसरी जैसे कि वैसा लिख लेंगे, चार एक्स की तीसरी। अब उसके बाद दो एक्स की दूसरी है और चार एक्स की दूसरी है, दोनों का दर्जा एक जैसा है और दोनों के दरमियान जमा की अलामत है, तो इसलिए चार एक्स की दूसरी जमा दो एक्स की दूसरी छः एक्स की दूसरी हो जाएगा। फिर उसके बाद है मनफी छः एक्स जमा दो एक्स, दोनों का दर्जा एक जैसा है इसलिए उनकी जमा या तफरीक हो सकती है। तो क्या है, तफरीक छः एक्स जमा दो एक्स है, छः में से दो जाएगा तो कितना बचेगा, चार एक्स बचेगा, और छः बड़ी अदद है उसको मनफी की अलामत है इसलिए चार एक्स को भी मनफी की अलामत आ जाएंगी और मनफी छः जैसा था वैसा लिख लेंगे। इस तरह से हमारा जवाब आ गया चार एक्स की तीसरी जमा छः एक्स की दूसरी तफरीक चार एक्स तफरीक छः। आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।